स्वागत है आप सभी का telly express में, जहां आपको मिलती है स्टार प्लस के सुपरहिट सीरियल अनुपमा से जुड़ी हुई सभी लेटेस्ट अपडेट्स, हॉट गॉसिप्स सबसे पहले। वेल दोस्तों, अनुपमा सीरियल में मालती देवी इस वक्त काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव अवतार में नजर आ रही है। उनके सर पर सिर्फ एक ही भूत सवार है कि वो किसी तरीके से इस घर में अपना हक जमाने लगे, एक सास के तौर पर अनुपमा पर अपनी हुकूमत चलाने लगे। लेकिन अनुपमा के अलावा और किसी को इस घर का मुखिया कोई भी मानने को तैयार नहीं है। लेकिन यहाँ पे मेजर twist आएगा जब मालती देवी एक षड्यंत्र रचेंगी और पाखी को भड़काएंगी अनुपमा के खिलाफ, लेकिन लेकिन उनका ये प्लान फेल कर देगा Romil, जो इस वक्त उस घर में उनका सबसे बड़ा दुश्मन है। ऐसा क्या करने वाला है Romil जिस वजह से मालती देवी का सारा प्लान चौपट हो जाएगा और शायद उन्हें कपाड़िया हाउस से जाना भी पड़े। चलिए जानते हैं हमारी आज की इस खास रिपोर्ट में आने वाले एपिसोड की पूरी की पूरी twist भरी कहानी के बारे में।
वेल, दोस्तों, कहानी में आने वाला है एक मेजर twist जब Romil दिखाएगा अनुपमा और अनुज को मालती देवी का वो वीडियो जिसमें वो साफ साफ नज़र आ रही है पाखी को भड़काते हुए। पाखी को ऐसा लग रहा है कि डिम्पी की वजह से अब उस पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा, वो माँ नहीं बन सकती और किसी को उसकी पड़ी भी नहीं है। ऐसे में अधिक को जब वो अपना दुखड़ा सुनाती है तो अधिक भी उसे यही समझाता है कि तुम एक विक्टिम कार्ड खेलना बंद कर दो, तुमने अपने दुख को अपना हथियार बना लिया है और तुम ये चाहती हो कि सारा परिवार सब कुछ भूल के तुम्हारे आगे पीछे घूमे। अगर हम पेरेंट नहीं बन सकते तो हम बच्चा अडॉप्ट कर लेंगे, बात ख़त्म हो गई। अब इसमें इतना ज़्यादा तमाशा करने की और बार बार डिम्पी और अनुपमा मम्मी को टारगेट करने की क्या बात है। वेल, डिम्पी को लेकर जब अधिक उसकी तारीफ़ें करता है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जलन होने लग जाती है पाखी को, जबकि बहुत पहले ही अधिक इस बात को साफ कर चुका है कि डिम्पी उसकी बहन की तरह है। लेकिन तब भी पाखी को ऐसा लगता है कि अधिक और उसकी माँ दोनों ही इस बारे में बात तक नहीं करना चाहते। वो माँ नहीं बन सकती, इसीलिए अब किसी को भी उससे मतलब नहीं है। ये सोचकर पाखी अकेली ही रूम में बैठकर रो रही होती है। तभी वहाँ पर मालती देवी आती हैं और उसे अनुपमा और डिम्पी के खिलाफ और ज़्यादा उकसाने की कोशिश करती है। ये सारी चीज़ें दूर खड़ा Romil देख रहा होता है और अपने फ़ोन में रिकॉर्ड कर लेता है। अगले दिन वो जाता है अनुपमा अनुज के पास और कहता है कि आप लोगों को एक एक्सक्लूसिव वीडियो दिखाना है, अगर आपने अभी नहीं देखा तो हो सकता है आने वाले वक्त में इस परिवार में एक और बड़ी मुसीबत आ जाए। ये कहकर वो मालती देवी के सामने ही उसका वीडियो दिखाता है और कहता है कि देखिए, आपकी माँ ने घर में आकर माँ बनने की कोशिश तो नहीं की, लेकिन सास बनने की कोशिशों में वो लग चुकी है। घर की दूसरी बहू को, वो आपकी सगी बेटी को वो भड़का रही हैं, वो भी आपके ही खिलाफ। ये देखकर अनुपमा का दिल टूट जाता है कि उसकी गुरु माँ कितनी ज़्यादा बुरी बन चुकी है। अनुज का गुस्सा तो इस कदर फूटता है कि वो अल्टीमेटम दे देते हैं और किसी को नहीं बल्कि मालती देवी को कि आप इस घर में सिर्फ और सिर्फ अनुपमा की वजह से है। अगर एक बार और आपने ऐसा कुछ भी करने की कोशिश की तो इस घर के दरवाजे याद रखिएगा आपके लिए हमेशा खुले हैं, लेकिन अंदर आने के लिए नहीं बल्कि आपको बाहर करने के लिए, और मैं अनु की भी नहीं सुनूंगा। ये सुनकर मालती देवी को बहुत बड़ा झटका लगता है। अब देखना दिलचस्प रहेगा कि अनुज की इस धमकी के बाद क्या मालती देवी सुधरेंगी या फिर वो अनुपमा के खिलाफ कोई नई साजिश रचेंगी। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके हमें अपनी राय बताना बिल्कुल भी ना भूलें और याद से हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर आप ज़रूर कर लें।